हेलो दोस्तों आप देख रहे हैं one two three six classes दोस्तों आज की इस क्लास में हम बात करेंगे डियन और आज्यने के बारे में संपूर जानकरी तो दोस्तों वीडियो को लाइक तक देखते रहे हैं और वीडियो को लाइक कर देज़े जादा चेयर कर देजे और हां यदि आपने आपको DNA के बारे में संपोर जानकारी है या आरियने के बारे में संपोर जानकारी है यदि है तो कमेंट कर दो यह सगर यदि नहीं है तो कमेंट कर दो नो DNA और RNA पर वीडियो जल्दी मैं आपको प्रवाइट करवा दूंगा अगर आप लोग बताओगे तो दोस्तों जो DNA होता है DNA का फुल फार्म जो होता है एक सर पूछा जाने वाला कुश्चन से हैं और यह आपको साथ ही याद होगा DNA का फुल फार्म होता है डियोक्सी राइबोस न्यूकलीक एसेड क्या होता है डियोक्सी राइबोस न्यूकलीक एसेड और आर्याने का फुल फार्म होता है राइबोस न्यूकलीक एसेड यह हो गया दोस्तों जो DNA होता है और आर्याने होता है यह जिनिटिक मतेरियल होता है और हाँ यह तो दोस्तो आप लोगों को पता हो गए कि यह genetic material है genetic पदार्थ है अब आपको पता होना चाहिए यह किसका genetic पदार्थ है घास का है कि लकडी का है कि कुरसी का है कि mobile का है कि आख का है तो दोस्तो यह जीवधारियों का genetic material है मतलब जो जीवों में पाया जाता है यह उनका genetic material है कौन? DNA और RNA और दोस्तों जो human में DNA होता है वो double helical structure उसका रहता है कैसा helical? double helical मतलब 2 kundalit DNA आप लोग ऐसे DNA देखे होंगे ये देखिए ये हुआ double helical structure एक helical ये हुआ एक ये तो ये बन गया आपका double helical structure अर्थात 2 kundalit DNA दोस्तों अब बात करेंगे हम DNA हमारा double helical structure हो गया अर्थात 2 kundalit अब बात करेंगे जो human होता है human मनुस से में DNA पाया जाता है RNA अपसेंट होता है क्योंकि जिस मतलब अधिकतर जीवों में DNA या तो DNA पाया जाएगा या RNA में RNA एक जीव में दोनों चीजें बहुत rear case में पाया जाती है ठीक है दोस्तों अब बात करेंगे वाइरस की दोस्तों वाइरस में RNA पाया जाता है और इसका कारे क्या होता है इस आर्याने का disease अर्थात रोक को भैलाना दोस्तों जो AIDS का वाइरस होता है आप लोग बताएएडस का full farm क्या होता है जल्दी बताएडस का full farm बताएगे और HIV का दोस्तों जो AIDS का वाइरस होता है इसके बारे में आप लोग देख लीजे जो AIDS का वाइरस होता है उसे हम HIV भी कहते हैं और इसका जो genetic material होता है वो RNA आर्याने होता है जब वो humans के सरीर में प्रवेस कर जाता है था इंटर कर जाता है तो DNA में compose हो जाता है ठीक है तो दोस्तों अगर आपको फ्री में नोट्स चाहिए तो आप इस्टडी किंग मेरे WhatsApp नंबर वर्क संपर करें और जिस टॉपिक का नोट्स चाहिए उस टॉपिक प मतलब बंधा होता है या कठोर होता है मजबूत होता है क्यों क्योंकि उसमें hydrogen bond पाए जाते हैं देखिए जो एड़नीन होता है यह थाइमीन के साथ double hydrogen bond के साथ जुड़ता है और गवानीन साइटोसीन के साथ triple hydrogen bond से जुड़ता है दोस्तों जो DNA होता है वो negativity चार्ज होता है निगेटिवीली चार्ज होता है ठाव्फात्रीड आत्माग चार्ज होता है ठीक है क्योंकि यह फास्फोरों इस्टरबंद से जुड़ा होता है अब बात करतें आरञ्यने की आर्यने दोस्तों unstable होता है क्योंकि आर्यने कुछ ऐसा ख़ाइव दिखाई देता है और डिएन के साथ कितता दूई गवानिन के साथ तीन दिखिए एक टाइप सारे निप्रकार करता है और इने अर टी आर्याने मतला डीसीवर आ रहाने मैंसेंजर आ रहने और ट्रांसपर आ अब बात करते हैं थोड़ा सा आज एक knowledge की class है आप लोग knowledge लेते रहे हैं जहां तक है मेरा मानना है और अपने knowledge को increase करते रहे हैं दोस्तों बात करेंगे दोस्तों gene की दोस्तों जो gene होता है a segment of dna मतलब एक dna का एक कड़ होता है उसी को हम gene कहते हैं अब जैसे आप लोग के दोस्तों जो जीन होता है उसको कंट्रोल करने के लिए क्या होता है प्रोटीन सिंफ्यस है जिससे कंट्रोल होता है ठीक है जिसको जीन को माँ वन दे मातरम